सुप्रीम कोट अपडेट दस फरवरी दोहजार तेईस आज दस फरवरी दोहजार तेईस को सुप्रीम कोट में एक एहम सुनवाई थी जोदपुर की 391 अप्लिकेशन जिसमें अजेपाल लांबा की री कॉल के लिए जो चैलेंज किया गया था अजेपाल लांबा की तरफ से सुप्रीम कोट में उस पर ये एहम सुनवाई आज थी सुप्रीम कोट में इस सुनवाई आज पूरी हुई जज द्वारा जो जजमेंट है उसे सुरक्षित रखा गया है कुछ ही देर में जजमेंट जो है वो सबी के सामने रखी जाएगी और हो सकता है कुछ दिन के अंदर अंदर जज्मेंट जो है वो दी जाया भी कुछ डेट फाइनल नहीं हुई है उस वज़ा से कुछ कहा नहीं जा सकता कि जज्मेंट कब तक आएगी लेकिन जो ट्वेटर पर बार और बेंच का ओफिशिल जो ट्वेटर है उसके द्वारा ज वो आएगी लेकिन जैसे ही जज्मेंट आएगी उसके बाद सभी तक जो है वो अपटेट कर दी जाएगी आज अज अजेपाल लांबा का जो मैटर था जोदपुर का उस पे सुप्रीम कोट में सुनवाई होनी थी और वो सुनवाई जो है वो आज कम्प्लीट हुई अभी जो हाई कोट में अपना केश चल रहा है अपनी जो अपील पेंडिंग है उस पर भी संभवता इसकी जज्मेंट आने के बाद जो सुनवाई है वो सुचारू रूप से चल पाएगी यह हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं हम सभी यही प्रार्थना करें कि जो भी जज्मेंट